नौर के विख्यात खजराना गणिश मंदिर में किये जाने वाले विकास कारे और मंदिर परिसर के बाहर बनने वाले प्रवेश द्वार के विश्यों पर चर्चा करने के अदेश से मंदिर प्रवंधन समीती की बैठक आउचित की गई इस बैठक में मंदिर प्रवंधन समीती से जुड़े लोगों के साथ ही मंदिर के प्रशासक और निगमाईट आशी सीन फी शांबर हुए बैठक में खजराना मंदिर के बाहर मुख्य मार्ग पर सवाद दो करोड की लागत से बनने बाले भवे द्वार की डिजाइन फाइनल की गई वहीं इस द्वार को स्मार्ट सिटी के मद से किया जाएगा वही मंदिर में गर्बग्रो के बाहर दर्शन के दौरान होने वाली अव्यवस्था को देखते हुए दर्शन व्यवस्था बदलने का निर्णाय भी लिया गया उसी जो गड़े दुस्था होते हैं तब लकड़ी की इस्टेप लगा के भगवान के दर्शन कराये जाते हैं जिससे दर्शन फूलब तरीके से हो जाए तो वेसे ही रविवार और बुद्वार को भी आजकल यहां पर भीड़ होने लगी है साम की टाइम रोजाना अत्य धी लिड़ हो जाती है तो इसलिए अभी लकड़ी की इस्टेप लगा के टेंप्रेरी रूप से उसको देखा जाए के दर्शन वेवस्ता में सुधार किया जाए और अगर वो लकड़ी की इस्टेप काम्याब हो जाती है तो फिर मार्बल से पूरे मंदीर की इस्टेप बना कर मंदिर में भक्त निवास का निर्मान करने की योजना पर भी चर्चा की गई वहीं मंदिर प्रिशासक निगमायुक्त आशी सिहन बताया कि मंदिर परिसर में इठ्यासी कम्रों का भक्त निवास भी बनाया जाएगा एक हजराना मंदिर में हम लोगों ने कई सारे मुद्दे डिसकस किये जिनमें की कुछ मंदिर की दर्शन विवरस्ता से सम्मंदिर भी थे और कुछ इंफरस्ट्रुक्चर क्रिट किया जाने से सम्मंदिर भी थे इसके अलावा एक भक्त सदन यहां पर बनाया जाएगा, जनरली देखा गया है कि कई सारे जो दर्शनार्थी हैं, जो खास्तों पर बाहर से आते हैं, उनके लिए यहां पर उपने की समस्या उत्पन होती है, तो उसके लिए हम लोग एक 88 बेट वाली डॉमेट्री टैप की व साथ ही मंदिर समीत द्वारा एमबाय परिसर में मरीजों के लिए भोजन व्यवस्था करने पर भी विजार किया जा रहा है